इस लेक्चर में हम discharge tube experiment को डिस्कस करेंगे जो कि फर्स्ट ईयर के सेकंड चैप्टर में है, यानी एटॉमिक स्ट्रक्चर इसका पहला टॉपिक है। तो discharge tube experiment जो है ये discharge tube में किया गया था। This is discharge tube, इसको क्रुक discharge tube भी कहा जाता है क्योंकि इसको पहले सबसे पहले वाली वो सबसे पहले विलियम क्रुक ने डिज़ाइन किया था। ये एक शीशे का बना हुआ ट्यूब है। इसके कंस्ट्रक्शन को अगर देखा जाए, ये जो हमने यहाँ पर बनाया हुआ है ये शीशे का बना हुआ है। So this called glass tube, इसको हम गिलास ट्यूब कहेंगे। सो discharge tube को गिलास ट्यूब भी कहा जाता है। और फिर इसमें दो मेटल जो है वो रोड्स मौजूद है और इन मेटल रोड्स को एनोड और इसी तरह cathode कहा जाता है। This is cathode और cathode पर जो है नेगेटिव चार्ज है, इसी तरह एनोड पर प्लस चार्ज होगा। जब भी cathode और एनोड या इन दो मेटल रॉड्स को एक वोल्टेज सोर्स के साथ कनेक्ट किया जाए और फिर यहाँ से यहाँ से करंट छोड़ा जाए तो यहाँ पर माइनस चार्ज होगा और इस साइड पर प्लस चार्ज होगा। और ये जो वोल्टेज सोर्स है ये बैटरी भी हो सकती है, ये 500 से 5000 से लेकर 10000 वोल्ट तक हो सकती है। इसी तरह ये जो शीशे का ट्यूब है यानी जिसको गिलास ट्यूब कहा जाता है, इसमें एक वैक्यूम पंप भी लगा हुआ है। वैक्यूम पंप का जो फंक्शन होगा ये यहाँ से गैसेस को के मालिक्यूल्स को निकालता जाएगा, यानी इस गिलास ट्यूब में जो गैस प्रेशर होगा या एयर प्रेशर होगा उसको ये जो वैक्यूम पंप होगा वो इसको एडजस्ट करेगा। अब इसके वर्किंग को देखते हैं, यानी हम दूसरा पढ़ लिया कि ये गिलास ट्यूब है और इसी तरह इसमें दो मेटल रोड्स मौजूद है और इसी तरह जो दो मेटल रोड्स है ये वायर के ज़रिए फिर एक वोल्टेज सोर्स के साथ कनेक्ट। इसका वर्किंग क्या होगा, जब भी इसमें प्रेशर 0.1 टार हो, यानी 0.1 टार इसमें प्रेशर हो, एयर प्रेशर हो या गैस प्रेशर हो, और इसी तरह वोल्टेज अप्लाई किया जाए, यानी अगर यहाँ से करंट छोड़ा जाए तो क्या होगा, यहाँ से ये जो cathode है यहाँ से electron निकल जाएंगे। जब यहाँ से electron निकल जाएंगे तो यहाँ पर चूंकि प्रेशर बहुत ज़्यादा कम नहीं है, 0.1 टार है, यानी अभी भी यहाँ पर गैसेस जो है वो यहाँ पर मौजूद है। तो ये गैसें क्या करेंगी, ये इन इलेक्ट्रॉन्स को, यानी इनमें तो मोमेंटम मौजूद है, इनमें वेलोसिटी मौजूद है, यहाँ से यहाँ पर हरकत करेंगी। जब ये यहाँ से कोलाइड होंगे तो इनकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, लेस हो जाएगी, कम हो जाएगी और इसी तरह ये यहाँ तक नहीं पहुँच पाएंगे। अब जब ये electron इस गैस के, this is a gas, इसके electron से टकराएंगे तो क्या होगा, let suppose ये हमारे पास ये गैस है, हम यहाँ पर कंसीडर कर रहे हैं 0.1 टार पर।
ये गैस है और ये इनके शेल्स है। लेट सपोज इनके दो शेल है, इस शेल में electron मौजूद था, यहाँ से electron आया तो जब ये यहाँ पर पहुँच जाएगा इसको रिपल कर देगा और ये लोअर शेल से हायर शेल में प्रोमोट हो जाएगा। किस तरह प्रोमोट होगा? हायर शेल से लोअर शेल में जब ये इसको रिपल करेगा तो ये यहाँ से सीधा यहाँ पर ये electron आ जाएगा। जब ये यहाँ पर आ जाएगा तो वापस इसने अपनी शेल में आना है, ये यहाँ पर अनस्टेबल है। जब ये वापस यहाँ से यहाँ पर आ जाएगा तो जो एनर्जी जब ये इसको रिपल करेगा, पहले इसने इसको रिपल किया, ये हायर एनर्जी लेवल में चला गया, यानी इसने एनर्जी ऑब्जर्व की, इसीलिए हायर एनर्जी लेवल में चला गया और इसकी एनर्जी जो है वो कम हो गई और इसकी जो वेलोसिटी थी वो ज़ीरो हो गई। अब ये भी वापस इस अपने शेल में आएगा तो ये इस एनर्जी को वापस क्या कर देगा, रिलीज़ कर देगा। जब इस एनर्जी रिलीज़ होगी तो हमें एक स्पेसिफिक लाइट का कलर नज़र आएगा, जिससे हम इस गैस की नेचर को क्या करेंगे, रिकग्नाइज कर सकेंगे। तो 0.1 टार पर हमें यहाँ पर लाइट नज़र आई, जो कि मॉडर्न नियॉन साइन है। ये इसी तरह का एग्जांपल होगा जो मैंने अभी दे दिया। यानी यहाँ से अगर electron निकल भी जाए तो ये यहाँ तक नहीं पहुँच पाएंगे, बल्कि ये जो गैसेस होंगी इस इनके electron के साथ इनका कोलिजन होगा, तो ये उन electrons को फिर हायर एनर्जी लेवल में प्रमोट करेंगे और जब वो electron वापस लोअर एनर्जी लेवल में आ जाए तो एक स्पेसिफिक कलर प्रोड्यूस होगा लाइट का। और ये जो electron यहाँ से निकले हुए थे इनकी वेलोसिटी ज़ीरो हो जाएगी और ये यहाँ तक नहीं पहुँच पाएंगे। गैस का प्रेशर 0.01 टार हमने कर दिया, यानी यहाँ से वैक्यूम पंप के ज़रिए हमने गैसेस को निकाल दिया, गैस के मालिक्यूल्स को निकाल दिया और इसी तरह हाई वोल्टेज को वंस अगेन अप्लाई किया तो cathode पर ज़ाहिर बात है माइनस चार्ज आया और इसी तरह एनोड पर प्लस चार्ज आया। अब cathode वोल्टेज इतना ज़्यादा है कि cathode से वंस अगेन यहाँ से cathode rays यानी जो कि electron की शक्ल में निकल जाएंगे। जब ये cathode rays यानी या electron यहाँ से निकल गए तो यहाँ पर गैस प्रेशर जो होगा वो बहुत कम है, तो यहाँ पर अभी भी गैसेस मौजूद है। ये नहीं है कि बिल्कुल ये जो ग्लास ट्यूब है यहाँ से बिल्कुल गैसेस मालिक्यूल्स निकले हुए हैं। तो ये जो cathode rays होंगी ये यहाँ से होते हुए गैस से भी टकराएंगी और इसी तरह यहाँ से सीधे जाकर एनोड से भी टकरा सकते हैं। अगर ये यानी गैसेस इनके रास्ते के दरमियान मौजूद हो और ये यहाँ से टकरा जाए तो इन गैस के मालिक्यूल से ये electron को इजेक्ट कर देंगे और फिर यहाँ से cathode rays और इसी तरह जो गैस के electrons होंगे ये सारे एनोड की तरफ ट्रेवल करेंगे और जब यहाँ से टकरा जाएंगे तो ये एनोड का हिस्सा भी बन सकते हैं, यानी यहाँ पर ये ट्रैप हो जाएंगे। और वो electron जो cathode से निकल गए, वो cathode rays जो यहाँ से निकल गई, और अगर यहाँ पर कोई गैस ना हो तो ये अगर एनोड से टकरा जाए तो सीधा यहाँ से इस एनोड से ये पास हो जाएगी, क्योंकि इनकी वेलोसिटी जो होगी, क्योंकि ये किसी गैस से नहीं टकराई, यानी गैस मालिक्यूल से नहीं टकराई है, that's why इनकी velocity as compare to this one ज़्यादा होगी, क्योंकि ये जो cathode rays थी ये ये एटम्स के साथ या गैस के एटम्स के साथ ये टकराई। अब ये जो electron इस एनोड से पास होंगी तो ये सीधा जाकर इस गिलास वाल से टकरा जाएंगी। इस गिलास वाल को हमने कोट किया हुआ है ZnS से। जब ये cathode rays इससे टकराएंगी, एनोड से पास होंगी, तो यहाँ पर चमक पैदा हो गया, यानी फ्लोरेसेंस पैदा हो जाएगा। फ्लोरेसेंस मीन्स चमक। तो जब चमक पैदा होगा तो हम ये कहेंगे कि these are invisible rays, ये इनविजिबल रेज है। और जब यहाँ पर इन्होंने चमक पैदा किया, यानी cathode के इस तरफ चमक पैदा किया, फ्लोरेसेंस पैदा किया, that's why इनको cathode rays का नाम दिया गया। Cathode rays जो है कुछ नहीं है, cathode rays are electrons, ये इलेक्ट्रॉन्स पर मुश्तमिल है। इनको cathode rays सिर्फ इसलिए कहा जाता है कि ये cathode से निकले और इसी तरह फिर एनोड से टकराए या एनोड से भी पास हो गए और इन्होंने एनोड के इस तरफ यानी गिलास वाल जिस पर ZnS का कोट था इसे टकराए तो चमक पैदा कर दिया। अब चमक क्यों पैदा किया? उसी तरह है कि जब ये ZnS, जाहिर बात है वो भी ZnS भी एटम्स पर मुश्तमिल है, जब ये cathode rays इस मतलब यहाँ पर आएंगी, यहाँ से टकराएंगी, let suppose ZnS का एटम है तो ये इसके शेल्स में भी electron मौजूद है, तो ये electron इन cathode rays ने हाई एनर्जी लेवल में प्रोमोट किया, जब ये लोअर एनर्जी लेवल में आएगा तो ये एनर्जी को क्या करेगा, रिलीज करेगा ये electron. जब एनर्जी रिलीज होगी तो हमें फ्लोरेसेंस नजर आ जाएगा। फिर इसके बाद प्रॉपर्टीज ऑफ cathode rays को डिटेल में डिस्कस करते हैं। प्रॉपर्टीज ऑफ cathode rays, तो इनकी जो प्रॉपर्टीज होंगी वो क्या होंगी? फर्स्ट प्रॉपर्टी जो आसान सी प्रॉपर्टी है, ये जो cathode rays है ये स्ट्रेट लाइन में हरकत करते हैं। किस तरह स्ट्रेट लाइन में हरकत करते हैं? Let suppose ये cathode rays यहाँ से सीधी जा रही है, हमने इनके रास्ते में एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, let suppose हमने एक गेंद रखा हुआ है, तो जब ये गेंद या कोई मेटल हो, मोटा मेटल यानी थिक मेटल हो, तो जब ये इनसे टकराएंगी तो इसका यहाँ पर शेडो इस ऑब्जेक्ट का बन जाएगा। तो इसका क्या हुआ, शेडो हुआ। It means कि शेडो तो बन गया है, it means कि जो cathode rays है वो स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है। फिर इसके बाद जो दूसरी प्रॉपर्टी होगी cathode rays की, अगर कोई व्हील, छोटा सा व्हील इनके रास्ते में रखा जाए, लेट सपोज ये एक व्हील है इनके रास्ते में रखा हुआ है और ये रेज जो है वो यहाँ से हरकत कर रही है, तो जब ये इस व्हील के साथ टकराएंगी ये जो व्हील होगा ये रोटेट करना शुरू कर देगा और ये इसके रोटेशन का कोई भी डायरेक्शन हो सकता है। तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो रेज है ये पार्टिकल्स पर मुश्तमिल है और हमें पता है कि वो पार्टिकल्स कौन से होंगे। These particles are electrons, ये इलेक्ट्रॉन्स है। तो अगर इलेक्ट्रॉन्स जो है वो पार्टिकल्स है, then electron should have mass, इनका मास भी होना चाहिए और इसी तरह इनकी वेलोसिटी भी होनी चाहिए। अगर इनका मास वेलोसिटी होगा देन हम कह सकते हैं इट शुड हैव मोमेंटम, इसका मोमेंटम भी होना चाहिए। इट मीन्स कि जो cathode rays है इनका मोमेंटम होता है। फिर इसके बाद इसकी थर्ड प्रॉपर्टी को देखते हैं। अगर cathode rays यहाँ पर लेट सपोज ये cathode rays आ रही है, हमने इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर अप्लाई किया। इलेक्ट्रिक फील्ड हमें पता है, हमने यहाँ पर दो प्लेट लगाए हुए हैं, एक प्लस है और एक माइनस है, ये एक इलेक्ट्रिक फील्ड। तो ये जो रेज यहाँ से अगर गुजर जाए, दिस इज थर्ड प्रॉपर्टी, तो ये प्लस की तरफ बेंड करेंगे, यानी इस तरफ इनका बेंड होगा। इट मीन्स कि दे हैव नेगेटिव चार्ज, यानी जो cathode rays है वो नेगेटिव चार्ज पर मुश्तमिल है। फिर इसके बाद इनको मैग्नेटिक फील्ड भी ना तो इनको रिपल कर सकता है ना इनको अट्रैक्ट कर सकता है, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड जो है वो भी इनमें इसी तरह का डिफ्लेक्शन जो है वो पैदा कर सकता है। जिस तरह हमने यहाँ पर पढ़ा कि अगर यहाँ से ये जो electron है cathode rays निकल गई, ये गैस से टकराई और गैस से electron को निकल दिया, इट मीन्स कि हम ये भी कह सकते हैं कि इनकी जो फोर्थ प्रॉपर्टी होगी ये गैस को आयनाइज कर सकते हैं, यानी दे कैन आयनाइज गैसेस, ये गैसेस को भी ionise, they can ionize gases, ये गैसेस को भी आयनाइज कर सकते हैं। इनकी फोर प्रॉपर्टी हुई। फाइव प्रॉपर्टी हुई, हमने ये कहा कि ये एनोड से गुजर जाएंगे। इट मीन्स कि they can pass, they can pass through thin metal foil, यानी अगर ये मेटल, ये भी तो मेटल था, मेटल के रोड्स थे ये दोनों, तो ये मेटल के रोड से गुजर गए, इट मीन्स कि ये पतला था। सो हम कह सकते हैं कि they can pass through thin metal foil, ये आप यूँ समझिए कि थिन मेटल है तो ये जो रेज होंगी वो इससे पास हो सकती है। फिर हमने ये भी कहा कि जब ये ZnS से टकराई तो एक चमक पैदा हो गई। इट मीन्स कि इन्होंने क्या किया, जिंक सल्फाइड को या ZnS को गर्म किया, गर्म होने की वजह से क्या पैदा हो गया, चमक पैदा हो गया। ये हम यूँ कह सकते हैं कि जब ये किसी भी मेटल के साथ Let suppose ये एक मेटल है और इनके साथ ये टकराई तो अगर ये पास ना हो, पास भी हो तो ये इस मेटल को क्या क्या करेगी, गर्म करेगी, इनको हीटअप करेंगी। It means whenever they will strike a metal, जब ये मेटल के साथ स्ट्राइक करेंगी तो इनके पास जो एनर्जी होगी वो क्या हो जाएगी, वो यहाँ पर ज़ाया हो जाएगी और ये हीटअप हो जाएगा ये मेटल, यानी इसका टेम्परेचर जो होगा वो इंक्रीज हो जाएगा। ये इनकी फिफ्थ प्रॉपर्टी हो गई। सिक्स प्रॉपर्टी को अगर देखा जाए, सिक्स प्रॉपर्टी, ये कोई भी फोटोग्राफिक प्लेट यहाँ पर लगा हुआ हो और अगर ये रेज इस फोटोग्राफिक प्लेट के साथ लग जाए तो उसमें फोगिंग इफेक्ट को पैदा कर देते हैं, यानी उस पर फोटोग्राफिक प्लेट को ये धुंधला कर देंगे। तो ये हमारे पास जो कुछ प्रॉपर्टीज़ थी cathode rays की, ये हमने डिस्कस किया। और इसी तरह हमने ये कहा कि जे जे thomsen ने electron को डिस्कवर किया है और इसी तरह स्टोनी ने इनको फिर नाम दिया गया है। ये जो हमने सारा डिस्कस किया, these all are about cathode rays. और cathode rays जो है दरहकीकत electron होते हैं जो कि कैथोड से निकल जाते हैं और फिर एनोड की तरफ हरकत करते हैं। और हमने ये भी डिस्कस किया कि गैस को इन्होंने आयनाइज किया, यानी जब गैस आयनाइज होगा तो इस पर प्लस चार्ज आएगा, तो ये फिर गोल्डस्टाइन ने क्या किया था, प्रोटॉन को डिस्कवर किया था। इंशाल्लाह अगले लेक्चर में फिर हम ये भी डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। यानी हमने discharge tube experiment को डिटेल में डिस्कस कर लिया।